आप सबको मेरा प्यार भरा नमश्कार आज रामधारी सिहंदिनकर जी के महा काव रश्मी रथी के चतुर्थ सर्ग का भाग एक और दो आप सबको सुनाने जा रही हूँ बहुती सुन्दर शब्द हैं प्रेमग्य अतिकठिन कुंड में कौन वीर बली देगा दन्मन धन सर्वस्य होम कर अतुल नीय यश लेगा हर के सम्मुक भी नहार जिसकी निश्ठाने मानी धन्य धन्य राधे यह बंधुता के अदबुत अभिमानी पर जाने क्यों नियम एक अदबुत जग में चलता है भोगी सुख भोगता तपस्वी और अधिक जलता है हरे आली है जहां जलत भी उसी खंड के वासी मरू की भूमी मगर रह जाती है प्यासी की प्यासी और वीर जो किसी प्रतिग्या पर आकर अड़ता है सचमुच उसके लिए उसे सब कुछ देना पड़ता है नहीं सदा भी शिका दोडती द्वार पाप का पाकर दुख भोगता कभी पुर्ण को भी मनुष्य अपना कर पर जब भीरे खा प्रकाश की जहां कहीं हसती है वहां किसी प्रज्वलित वीर नर की आभाबसती है जिसने छोड़ी नहीं लीक विपदाओं से घबरा कर दी जग को रोशनी टेक पर अपनी जान गवा कर नरता का आदश तपस्या के भी तर पलता है देता वही प्रकाश आग में जो अभीत जलता है आजीवन छेलते दाह का दंश वीर वरत धारी हो पाते तब कहीं अमरता के पद के अधिकारी प्रण करना है सहज कठिन है लेकिन उसे निभाना सबसे बड़ी जाच है वरत का अंतिम मूल चुकाना अंतिम मूल न दिया अगर तो और मूल देना क्या करने लगे मोह प्राणों का तो फिर प्रण लेना क्या करने लगे मोह प्राणों का तो फिर प्रण लेना क्या सस्ती कीमत पर बिक्ती रहती जब तक कुरबानी सस्ती कीमत पर बिक्ती रहती जब तक कुरबानी तब तक सभी बने रह सकते हैं त्यागी बलिदानी पर महंगी में मूल तपस्या का देना दुश कर है हस कर दे यह मूल न मिलता वह मनुष्य घर घर है जीवन का अभियान दान बल से अजस्त्र चलता है उतनी बढ़ती जो तिसने हजितना अनल्प जलता है और दान में रोकर या हस कर हम जो देते हैं एहंकार वश उसे स्वत्व का त्याग मान लेते हैं यहन स्वत्व का त्याग दान तो जीवन का जरना है रखना उसको रोक मृत्यू के पहले ही मरना है किस पर करते क्रपावरक्ष यदि अपना फल देते हैं गिरने से उसको सम्हाल क्यों रोक नहीं लेते हैं रित के बाद फलों का रुक नह डालों का सड़ना है मोह दिखाना दे अवस्त पर आत्मधात करना है मोह दिखाना दे अवस्त पर आत्मधात करना है देते तरु इसलिए कि रेशों में मत कीट समाएं रहे डालियां स्वस्त और फिर नए नए फल आए सरिता देती वार की पाकर उसे सुपूरित धन हो बरसे मेघ भरे फिर सरिता उदित नया जीवन हो आत्मधान के साथ जग जीवन कारी जुनाता है जो देता जितना बदले में उतना ही पाता है दिखलाना कारपण आप अपने धोखा खाना है रखना दान अपून रिक्तिनिज का ही रह जाना है व्रत का अंतिम मोल चुकाते हुए न जो रोते है पून काम जीवन से एकाकार वही होते है पून काम जीवन से एकाकार वही होते हैं जो नर आत्मदान से अपना जीवन घट भरता है वही मृत्यू के मुख में भी पढ़ कर न कभी मरता है जहां कहीं है जोती जगत में जहां कहीं उजी आला वहां खड़ा है कोई अंतिम मूल चुकाने वाला जहां कहीं है जोती जगत में जहां कहीं उजी आला वहां खड़ा है कोई अंतिम मूल चुकाने वाला व्रत का अंतिम मूल राम ने धिया त्याग सीता को जीवन की संगिनी प्राण की मन को सुपनिता को दिया अस्थी देकर ददीचिने शिविने अंग कतर कर हरीश चंद्रने कफन मांगते हुए सत्त पर अड़कर हरीश चंद्र ने कफन मांगते हुए सत्य पर अड़कर इसा ने संसार हे तुशूली पर प्राण गवाकर अंतिम मूल दिया गाधी ने तीन गोलियां खाकर सुन अंतिम ललकार मूल मांगते हुए जीवन की सरमद ने हसकर उतार दी त्वचा समूचे तन की हसकर लिया मरण होटों पर जीवन का व्रत पाला अमर हुआ सुकरात जगत में पी कर विश का प्याला मार कर भी मन सूर नियत की सह पाया नठ छोली उत्तर में सौबार चीख कर बोटी बोटी बोली दान जगत का प्रकृत धर्म है मनुझ व्यर्थ डरता है एक रोज तो हमें स्वयम सब कुछ देना पड़ता है दान जगत का प्रकृत धर्म है मनुझ व्यर्थ डरता है एक रोज तो हमें स्वयम सब कुछ देना पड़ता है बच्चते वही समय पर जो सर्वस्वदान करते हैं रितु का ज्यान नहीं जिन को वे देकर भी मरते हैं वीरकर्ण विक्रमी दान का अति अमोग व्रत धारी वीरकर्ण विक्रमी दान का अति अमोग व्रत धारी पाल रहा था बहुत काल से एक पूर्ण प्रण भारी रवी पूजन के समय सामने जोया चक आता था मुहमांगा वहदान कर्ण से अनायास पाता था रवी पूजन के समय सामने जोया चक आता था मुहमांगा वहदान कर्ण से अनायास पाता था पहर रही थी मुक्त चतुर्दिक यश की विमल पता का कर्ण नाम पढ़ गया दान की अतुल नीय महिमा का कर्ण नाम पढ़ गया दान की अतुल नीय महिमा का शद्धा सहित नमन करते सुन नाम देश के ज्यानी अपना भाग समझ भजते थे उसे भाग हत प्राणी तब कहते हैं एक बार हटकर प्रत्यक्ष समर से किया नियतिने वार कर्ण पर छिपकर पुन्य विवर से व्रत्यकान कशदान था अब की चड़ीन कश पर काया कठिन मूल मांगने सामने भाग देह धर आया एक दिवस जब छोड रहे थे दिन मड़ी मध्य गगन को कर्ण जान वी तीर खड़ा था मुद्रित किये नयन को एक दिवस जब छोड रहे थे दिन मड़ी मध्य गगन को कर्ण जान वी तीर खड़ा था मुद्रित किये नयन को कटि तक डूबा हुआ सलिल में किसी ध्यान में रतसा अंबुधि में आकटक निमजित कनक खचित परवतसा हस्ती थी रश्मिया रजत से भर करवारी विमल को हो उठती थी स्वयम स्वर्ण छू कवच और कुंडल को किरण सुधापी स्वयम मोद में भर कर दमक रहा था कदली में चिकने पातों पर पारद चमक रहा था विहगलता वी रूद वितान में तटपर चहक रहे थे धूप दीप का पूरफूल सब मिलकर महक रहे थे पूरी कर पूजा उपासना ध्यान करने खोला पूरी कर पूजा उपासना ध्यान कर्ण ने खोला, इतने में उपर तट पर खरपात कहीं कुछ डोला। कहा कर्ण ने कौन उधर है बंदु सामने आओ, मैं प्रस्तुत हो चुका स्वस्त हो निज आदेश सुनाओ, मैं प्रस्तुत हो चुका स्वस्त हो निज आदेश सुनाओ, अपनी पीडा कहो कर्ण सब का विनीत अनुचर है, यह विपन का सखा तुम्हारी सेवा में तत पर है, मांगो मांगो दान अन्या वसन धाम या धन दू, अपना छोटा राजया की हशनिक शुद्र जीवन दू, मेख भले लोटे उदास हो किसी रोज सागर से, या चक फिर सकते निराश पर नहीं करन के घर से, पर का दुख हरन करने में ही अपना सुख माना, भागहीन मैंने जीवन में और स्वाद क्या जाना, आओ उरिण बनो तुमको भी न्यास तुम्हारा दे कर, उपकरत करो मुझे अपनी सिंचितनी दी मुझ से ले कर, अरे कौन है भिक्षु यहाँ पर और कौन दाता है, अपना ही अधिकार मनुझ नाना विद से पाता है, कर पसार कर जब भी तुम मुझ से कुछ ले लेते हो, त्रप्त भाव से हेर मुझे क्या चीज नहीं देते हो, दीनों का संतोष भागहीनों की गदगदवाणी, नयन कोर में भरा लबालब क्रतग्यता का पानी, हो जाना फिर हरायोगों से मुरजाए अधिरों का, पाना आशिर वचन प्रेम विश्वास अनेक नरों का, इससे बढ़कर और प्राप्ति क्या जिस पर गर्व करू मैं, पर को जीवन मिले अगर तो हस कर क्यों न मरू मैं, मूल तोल कुछ नहीं मांग लो जो कुछ तुम्हें सुहाए, मुह मांगा ही दान सभी को हम हैं देते आए, मूल तोल कुछ नहीं मांग लो जो कुछ तुम्हें सुहाए, मुह मांगा ही दान सभी को हम हैं देते आए,